Hello friends, Rakesh Kapoor this side. आज का ये सेशन मैंने आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट को समझाने के लिए बनाया है। यह टॉपिक बेसिकली विल से रिलेट करता है। यूजुअली विल को लेकर अक्सर लोगों के बीच में कोई ना कोई डिस्प्यूट होते रहते हैं और दोनों पार्टीज़ अपने अपने साइड से अपने अपने वर्जन पुटअप करते रहते हैं। लेकिन कोर्ट इस तरह के मैटर्स को कैसे एनालाइज करती है और क्या-क्या एंगल्स कोर्ट के होते हैं किसी मैटर को डिसाइड करने के लिए, तो उसको ज़रा हम भी एक पर्टिकुलर एंगल से देख लेते हैं। इसको समझने के लिए मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल आपके सामने सेट आउट किया है, जिससे आप समझ पाएंगे कि कोर्ट का एनालॉजी कैसा होता है और आपके लॉयर को कोर्ट में कैसे प्रोसीड करना चाहिए या आपके पास क्या-क्या एविडेंसेस होने चाहिए किसी विल को प्रूव करने के लिए। तो हालांकि हमारे पास हज़ारों एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, उनमें से एक छोटा सा एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है ताकि मेरे जो फॉलोअर्स हैं, जो मुझे फॉलो करते हैं यूट्यूब पर या फेसबुक पर, उनके रेफरेंस के लिए मैंने ये video session बनाया है। तो चलिए ज़रा देखते हैं इस एग्जाम्पल को। ऐसा अज्यूम कीजिए कि एक फादर है और उसकी दो बेटियां हैं, ए और बी, और ये जो ए है इसका एक बेटा है, उसका नाम है सी। अब ये जो फादर होता है ये अपने लास्ट डेज़ में, लास्ट सिक्स मंथ्स के डेज़ में अपनी बेटी ए के पास चला जाता है और उसके साथ रहना स्टार्ट कर देता है। अपनी ठीक मौत से एक दिन पहले ये फैक्ट्स शो किए जाते हैं कि उसके फादर ने ए के बेटे के नाम पर सारी प्रॉपर्टी कर दी। जब ये बात बी को पता चलती है तो बी कोर्ट में एक सूट फाइल करती है और उसके लिए कुछ बेसिस बनाती है और ये कहती है कि जहाँ तक ये विल है ये सही नहीं है, जेन्युइन नहीं है, ये वैलिड नहीं है। और उसमें ये कहती है वो कि फादर उसके लास्ट सिक्स मंथ्स में ए के साथ रह रहे थे, तो वहाँ पर नेचुरल सी बात है ए ने बी के फादर को अपने इन्फ्लुएंस में ले लिया होगा और ये विल लिखवा ली होगी। या इस बात की पॉसिबिलिटी भी हो सकती है कि उन्होंने ये डॉक्यूमेंट यानी कि विल फॉर्ज तरीके से तैयार की हो। इसके अलावा बी ने ये भी एलिगेशन लगाए कि उसके फादर तो पढ़ना लिखना जानते थे, उसके बावजूद भी विल पर सिंपली एक थंब इंप्रेशन था, जो सिंपली इस बात को इंडिकेट करता है कि उसके फादर पढ़ना लिखना जानते थे, तो फिर विल के ऊपर थंब इंप्रेशन क्यों था। अब इस कॉन्टेक्स्ट में एक पर्सन जो कि स्क्राइब था उसने कोर्ट में आके टेस्टिफाई किया कि जिस समय पर वो थंब इंप्रेशन लेने के लिए या एग्जीक्यूशन के लिए गया था, उस समय पर जो उसके फादर थे उन्होंने अगस्त के मंथ में अपने ऊपर एक क्विल्ट ले रखा था।
और उसके फादर ने स्क्राइब के साथ कोई बातचीत नहीं की। इवन बी ने यह भी एलिगेशन लगाए कि जो विल है वो स्पेसिफिक विल नहीं है, वो एक जनरल विल है, यानी कि जनरली उन्होंने ये मेंशन कर दिया कि मैं सारी प्रॉपर्टी अपनी बेटी ए के बेटे सी को दे रहा हूँ, तो उन्होंने ये नहीं मेंशन किया है मैं कौन-कौन सी प्रॉपर्टी दे रहा हूँ। तो जब ये प्लेंट फाइल की गई, इसके रिप्लाई में देख लेते हैं कि ए ने जिसके बेटे के फेवर में विल की गई थी उसने क्या कहा। उसने कहा कि बी ने जो एलिगेशन लगाए हैं वो बिल्कुल झूठे हैं और जो विल है वो बिल्कुल वैलिड है और जेन्युइन है, इसमें किसी तरह की कोई फॉर्जरी नहीं की गई। ए ने यह भी कहा कि बी फाइनेंशियली साउंड है और हैप्पीली मैरिड है। इसकी वजह से ए के फादर ने वो सारी प्रॉपर्टी ए के नाम पर कर दी, यानी कि ए के बेटे के नाम पर कर दी, क्योंकि बी को उसके पैसे की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसके अलावा ए ने यह भी कहा कि उसने अपने फेवर में एक अटेस्टिंग विटनेस को भी प्रोड्यूस किया है, जिसने इस बात को कोर्ट में आके डिपोज किया है कि उसके सामने ही यह विल एग्जीक्यूट हुई थी। ए ने यह भी कहा कि विल उसके फादर ने आउट ऑफ फ्री माइंड दी है और उसका किसी तरह का कोई भी इन्फ्लुएंस ए का उसके फादर पर नहीं था। ए ने यह भी कहा कि लास्ट सिक्स मंथ्स में और लास्ट डेज में फादर उसके साथ रह रहे थे, क्योंकि उसने अपने फादर की सेवा की, तो उससे खुश होकर उसके फादर ने वो सारी प्रॉपर्टी उसके बेटे सी के नाम पर कर दी थी। अब ये दोनों फैक्ट्स, दोनों पार्टीज़ के जो फैक्ट्स हैं वो आपके सामने हैं और आप जज हैं, आप इस मैटर को कैसे डिसाइड करेंगे? चलिए मुझे सोचकर बताइए कि अगर आप जज हैं तो इस मैटर को आप कैसे डिसाइड करेंगे। चलिए मैं इसका सोल्यूशन आपको देता हूँ। इस मैटर को डिसाइड करने के लिए हमको सर्टेन लीगल प्रोपोजिशंस यानी कि केस लॉ का हेल्प लेना पड़ेगा। मैंने इस मैटर को सॉल्व करने के लिए टू डिफरेंट केस लॉज का हेल्प लिया है। पहला केस लॉ है Kalyan Singh वर्सेस Chhoti. इसमें ऑनरेबल Supreme Court ने कहा कि क्योंकि एग्जीक्यूटेंट मर चुका है तो ऐसे सिनारियो में उसको तो कोर्ट में प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता उन एटेन्यूएटिंग सर्कमस्टांसेस को समझाने के लिए कि ये विल किन परिस्थितियों में और किन सर्कमस्टांसेस में की गई थी। इवन कोर्ट ने यह भी कहा कि अगर आप विल की जेन्युइननेस और ऑथेंटिसिटी को प्रूव करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक ट्रस्टवर्दी और अनइम्पीचेबल एविडेंस कोर्ट में लीड करनी पड़ेगी। कोर्ट ने यह भी कहा कि अगर हम किसी भी विल की जेन्युइननेस को देखना चाहते हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम विटनेस की टेस्टिमनी पर ही रिलाई करें। अगर कोर्ट चाहे तो एटेन्यूएटिंग सर्कमस्टांसेस और ट्रांजैक्शन की प्रोबेबिलिटीज़ को भी चेक कर सकती है। ओके, इसके अलावा एक और साइटेशन है जिसका हेल्प मैंने यहाँ पर लिया है और वो है H Venkatachala Iyengar versus B M Thimmajamma A I R 1959 Supreme Court page number 443।
इस केस में ऑनरेबल Supreme Court ने कहा कि जहाँ तक विल की एग्जीक्यूशन का सवाल है और उस कॉन्टेक्स्ट में अगर आपने स्क्राइब को प्रोड्यूस कर लिया, आपने विटनेसेस को प्रोड्यूस कर लिया और आपने थंब इंप्रेशन से ये प्रूव कर दिया कि ये विल जेन्युइन है, तो ऐसा नहीं है, ये सफिशिएंट नहीं है किसी भी विल की सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस को एक्सप्लेन करने के लिए। इसका मतलब कोर्ट इन सब चीज़ों के बियॉन्ड जाकर भी ये चेक कर सकती है कि क्या ये विल जेन्युइन है या नहीं। इसका मतलब कोर्ट बाकी भी सर्कमस्टांसेस को देखकर उस मैटर को डिसाइड कर सकती है कि कहीं ये विल फॉर्ज तो नहीं है। सिर्फ इस बात के लिए कि विटनेसेस को प्रोड्यूस किए गए हैं और विल पर थंब इंप्रेशन है और सब्सक्राइब को या अटेस्टिंग विटनेसेस को प्रोड्यूस किया गया है, इसलिए यह विल जेन्युइन है, तो ऐसा नहीं है। तो लास्ट में हम इस मैटर में कैसे कंक्लूड कर सकते हैं, जरा देख लेते हैं। सबसे पहले हम सर्कमस्टांसेस को देख लेते हैं, यानी कि फैक्ट्स ऑफ द केस को देख लेते हैं। इस केस में हमारे सामने एक बात सामने आई है कि चूंकि फादर साइन कर सकते थे, उसके बावजूद भी उस पर्टिकुलर विल के ऊपर थंब इंप्रेशन है और यहाँ पर थंब इंप्रेशन होने के लिए कोई स्पेशल सर्कमस्टांस को इंडिकेट नहीं किया गया कि उन्होंने साइन क्यों नहीं किए जबकि वो साइन कर सकते थे। तो यहाँ पर एक डाउट क्रिएट होता है कि थंब इंप्रेशन ही वहाँ पर क्यों मौजूद था, सिग्नेचर क्यों नहीं थे। दूसरा, अगस्त के मंथ में यह फैक्ट हमारे सामने आया है कि फादर क्विल्ट से कवर्ड थे। आप सभी लोग जानते हैं अगस्त का महीना, जुलाई का महीना बहुत ही गर्म और चिपचिपा और ह्यूमिड होता है। ऐसे सिनारियो में उसका क्विल्ट के साथ कवर्ड होना इस बात को क्लियरली इंडिकेट करता है कि कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं है कि उसके फादर अनकॉन्शियस हो और उस समय पर मरने से पहले वो उसको एग्जीक्यूट करवा लेना चाहते हों, या ये भी हो सकता है कि फादर की डेथ हो चुकी हो और उसके बावजूद उस, उन्होंने उस विल को फौज तरीके से तैयार करने की कोशिश की हो या तैयार की हो। इसके अलावा स्क्राइब ने यह भी आकर बोला था कि जब वो वहाँ पर आया था तो फादर ने उससे बात नहीं की थी। इसका मतलब ये इस बात को इंडिकेट करता है कि फादर उस समय पर शायद या तो कॉन्शियस नहीं थे या उनकी डेथ हो चुकी थी। और इसके अलावा यहाँ सारे सर्कमस्टांसेस इस बात को इंडिकेट कर रहे हैं कि ए ने इस विल को एग्जीक्यूट करने के लिए एक्टिव पार्टिसिपेशन लिया है। इसके बारे में कोई भी इंटीमेशन उन्होंने बी को नहीं दी थी कि उसके फादर ने ए के फेवर में कोई भी विल या उसके बेटे के लिए विल कर दी है। तो अगर हम इन्हीं सभी सर्कमस्टांसेस को कंबाइन करें और जो सर्कमस्टांसेस के कॉन्टेक्स्ट में मैंने आपको केस लॉज दिया है, अगर उनको हम कंबाइन करें तो हम इस कंक्लूजन में पहुंच सकते हैं कि यह विल जेन्युइन नहीं थी बल्कि एक फॉर्ज डॉक्यूमेंट थी। तो ऐसे सिनारियो में हम बी ने जो प्रेयर मांगी है उसको अलाउ किया जा सकता है। You understand? So that is all in relation to it. मैं समझता हूँ कि किस तरह के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए आपको एक लीड मिली होगी और फ्यूचर में आप इजीली किसी मैटर को सॉल्व कर सकते हैं। So that is all in relation to this video session. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।